वेल्कम बैक टू माय चैनल मैं हुनी धी और नीडिस किचन में फिर से आप लोगों का दिल से बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ मैं लग के आई हूँ आप लोगों के लिए आज एक ऐसी रेसिपी जो बहुत ही ज्यादा इंटरस्टिंग है और उसका नाम है चरसी मतन कराई और यह सब्सक्राइब नमक-मंडी चरसी नाम और उसमें के लिए पर उसका नाम है इस मतन कराई जाओ से आई बहुत ूस犯 ज्यादा शूरू करते हैं तो चलिया से फिर मसिदार से वत शूरू करते बहुत देना चाहरे हूँ यह जो recipe है आप लोगों को बहुत ही कम time में और बहुत ही जादा अच्छा आपको अगर mutton यह चिकन में भी available होती है आप chicken में बहुत बना सकते हो अलग तरीके से से मतलब उसी तरीके से बस आपको mutton और chicken दोनों जो पसंदों उसमें आप बनाएगे मतन का जो गोश का जो स्वाद होता है जो फ्लेवर होता है अगर आपको वो पसंद हो तो आप इस रेशेपी को सबसे पहले बनाएंगे तो हम भी कुछ ऐसे ही हैं, हमें मटन का जो गोश्ट का फ्लेवर है, वो बहुत ज़दा मतलब पसंद आता है, तो बस इसलिए इस कमालती रेसिपी को हमने बनाया है, तो चलिए भीना देरी करते हो, शुरू करते हैं आज के हमारे वीडियो को, तो यहां पर चर्सी मटन बनाने के लिए देखिए, सबसे पहले तो आपको बता दू थोड़ी आपको जो कढ़ाई है वो मोटी लेनी है, जिसका स्थर जो बुलते हैं कि वो हैवी कढ़ाई हो, बहुत पतली ना हो, ने तो आपका मटन जो हो ना चिप अंदर से, उपर से मतल मतलब यह चर्वी में ही बनाई जाती है, और आपको एक खास बता दू, जब आप यह रेसिपी को बनाएगे तो मतन को धोना नहीं है, पर यहां पर मैंने मतन को धोया है क्योंकि मुझसे खाया ही नहीं जाएगा, पर हाँ, मतलब यह रेसिपी का मेन जो प्रोसेस है, वो चर्वी के साथ आपको डाल देना है मतन, और मतन जो है वो मैं आपको बता दू, कोई हम प्रेशर कुकर या कुसी भगोने में नहीं, इसी कड़ाई में बनाएगे क्योंकि यह रेसिपी को बनाने का तरीका ही ही है, तो यहां पर देखिए, मतन को जब आप मिक्स कर लेंगे चर्वी के साथ आपको यहां पर सबसे पहले डाल देना है, अब नमक, आपको बता दू, यह सेकेंड इंग्रिडियन्स है, और आपको गिनके मैं बता रही हूं कि सारी चीज़े जो है वो, पांच चीज़े है, तो यह तीसरा गोश है, हमारा मतन है, तो तीन चीज़े तो ह इसको अच्छे से कवर करके, तीस मिनिट के लिए बस आप आग बन करके इसको छोड़ दीजिए, आपको इसको बार बार खोलना नहीं है, क्योंकि धकन को अगर आप बार खोलेंगे, तो जो इसका प्रेशर है ना, वो निकल जाएगा, और जो की तीस मिनिट में अच्छा प्रेशर बन जाएगा, तो यह मटन को अच्छे से पकने में हेल्प करेगा, तो यहाँ पे इन बातों का ध्यान रखिए, यहाँ पे देखे, थर्टी मिनिट बाद मैं कुछ उठा रही हूं रखन को, तो यहाँ पे देखे, बहुत सारा मटन ने पानी छोड़ा हुआ है, और अभी इसको कसर है पकने के लिए, मतलब इसको हम छोड़ेंगे अभी पकने के लिए दोस्तों, तो यहाँ पे देखे, मैं भी चेक करूँगी कि यह कितना परसेंट पका है, अभी यह हुआ नहीं है, पर हाँ एक बार आपको बीच बीच में चेक करना चाहिए, इससे आ और यह अपने वाफ में ही पकता है, तो इसलिए इसको ढख ढख कर हमको पकाना है, तो यहाँ पे देखिए, और दस मिनट बाद मैंने इसको उपन किया है, तो अब मैं देखिए, पानी जो है ना, क्यूंकि हम इसको मीडियम फ्लेम पे पका रहे हैं, अगर आपको गैस की जो है, वो बटन जो अगर आपको दिखरी होगी, तो वो मेरा जो गैस का बटन है, वो मीडियम फ्लेम पे ही मैंने रखा हुआ है, अभी इस रेसिपी का फोर्थ इंग्रिडेंस हम एड़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए, टमाटर जो है वो मैंने इसमें अच्छे से बस एक-एक साइड में रख दिया है, अब हम इसको ढख कर ऐसे ही छोड़ देंगे, बहुत सारे लोग यह सोच रहोंगे अपने मन में कि हम यह टमाटर को पीस के भी अड़ कर सकते हैं, दोस्तों देखिए, हर स्वाद का मज़ा है न, यह कुछ तरीकों से नहीं मिलता, अगर आप जरा भी चिटिंग करोगे, फिर आप कहोगे कि नहीं यह स्वाद नी आया, यह तो ऐसा हो गया, वैसा हो गया, नहीं, जो प्रोसेस है, उसी प्रोसेस से हमें पकाना है, तो यहाँ पर देखिए, बहुत अच्छी तरीके से मैंने टमाटर को अच्छे से गला लि यह है, यह है फिफ्ट इंग्रेडियन्स, जो इस रेसिपी का लास्ट इंग्रेडियन्स है, इसके बाद हम इस रेसिपी में कुछ भी एड नहीं करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, मैंने डाल दिया है, इसमें मिर्च, और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, ह पर बार एकी बात कहना चाहूंगी, जैसा दिखा रहे हूं, जैसा बता रहे हूं, आप प्लीज वैसे ही बनाएगेगा, जरा भी अगर आप चुटिंग करेंगे, तो आपको वो स्वाद नहीं मिलेगा, चरसी मटन का, जो आपको एक्चुल में मिलना चाहिए, तो आपको इसी तरीकी को पूरी तरीके से फॉलो करना है, और एंड तक देखना है कि रिजल्ट क्या है, तो यहां पे देखिए, और अच्छी तरीके से जब मटन, जब टमाटर गलेगा मटन के साथ, मटन भी अपनी रंगत में आएगा, और टमाटर जो है वो अपना कलर तो भाई, लाल लेकर ही आएगा, तो यहां पे देखिए, पांच टमाटर मैंने यूज किये हुए थे, जो कि आपको ऐसा लग रहा होगा, अगर कि खटा हो जाएगा, जी बिल्कुल नहीं खटा होगा, मिर्ची का मटन का टमाटर का स्वाद सम मिलकर, जो लाजवाब स्वाद है, मुँ में घुल जाए, तो कुछ दस मिनिट बात देखिए, मटन हमारा इतनी हद तक पक गया है, कि अब ये नीचे चिटकने लगा है, तो अब इस वक्त है, सही वक्त है कि मैं गैस के फ्लेम को आफ कर दूँ, अगर दोस्तों आपको चाहिए, तो आप इसमें हलका सा एक प काफी खुबसूरत देखने में लग रहा है, तो आपको मेरी रेसिपी पसंदार ही हो दोस्तों तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए, बहुत ही मज़ेदार वीडियो व्लॉग्स आपको देखने को मिलते रहते हैं चैनल पे, तो देखा आपने कितना बहतरीन लग रहा है, ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी दोस्तों मैं आप लोग के लिए लेकर आती रहती हूं, उमीद करती हूं आपको मेरा ही वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को बिना भूले, चैनल को सपोर्ट करने के लि झाल झाल